नमो नमः। बच्चों, अब हम आपको वर्ण संयोगा के बारे में बताएंगे। इससे पहले आपने वर्ण विच्छेद के बारे में जाना। वर्ण संयोगा अथवा इसे वर्ण संयोजनम भी कहते हैं। संयोग का मतलब है कि कई वर्णों को मिलाकर लिखना, जिससे कि एक शब्द बनता है। जैसे यहाँ पर वर्ण अलग अलग करके लिखे हुए हैं और हमने इनको मिलाना है, तो इसे कहते हैं वर्ण संयोग। जैसे क हलंत प्लस अ, क बन गया, ल हलंत प्लस ई, ह्रस्व ई, ली बन गया, क हलंत प्लस आ, का बन गया। तो क्या हो गया ये? कलिका। उसी तरह व हलंत प्लस ई, वी बन गया, ण हलंत प्लस आ, णा, वीणा। बच्चों, आप देख रहे हैं कि जो हलंत का प्रयोग हो रहा है वो केवल व्यंजन वर्णों में ही हलंत का प्रयोग होता है। स्वर में कभी भी हलंत नहीं लगाना है। स्वर कौन कौन से होते हैं? अ, आ, इ, ई, उ, ऊ, ऋ, री, ऋ, ए, ऐ, ओ, औ। ये दीर्घ री और री है, इसका प्रयोग संस्कृत में ही होता है और आपके पाठ्यक्रम में री का प्रयोग है वो बहुत कम है और ली री का प्रयोग नहीं है। तो अधिकतर जो है वो बारह वर्ण ही आपके पाठ्यक्रम में प्रयुक्त हैं स्वर वर्ण। अब आप देखेंगे कि कुंचिका कैसे बना। क हलंत प्लस उ, कु, या है, या आधा है, इसके साथ कोई स्वर नहीं है इसलिए ये आधा ही रहेगा। च हलंत प्लस ई, ची। तो आधा जो वर्ण होता है वो हमेशा अगले वाले वर्ण के साथ मिल जाता है और उसे कहते हैं संयुक्त वर्ण। तो कुंची ऐसे बन उच्चारण करेंगे, कुंची। और का हलंत प्लस आ, का, कुंचिका। कुंचिका संस्कृत में चाबी को कहते हैं। खटवा कैसे बना? ख हलंत प्लस अ, फिर ट हलंत, ट हलंत के साथ कोई स्वर नहीं है, प्लस व हलंत प्लस आ। तो ख हलंत, ख, ट हलंत, इसको हमने ऐसे ही लिखना है क्योंकि इसके साथ कोई स्वर नहीं है। व हलंत प्लस आ, वा, खटवा। खटवा माने चारपाई अथवा पलंग। चटके शब्द है यहाँ पर, वैसे ये आकारांत स्त्रीलिंग शब्द है, चटके द्विवचन है। च हलंत प्लस अ, च, ट हलंत प्लस अ, ट, क हलंत प्लस ए, चटके।
म हलंत प्लस अ, म। अब क्ष, क्षमा वाला क्ष कैसे बनता है? का हलंत मूर्धन्य श, ये जो पा के अंदर ऐसे लाइन होती है छोटी सी, इसको कहते हैं मूर्धन्य श प्लस ई, क्षी बन गया। क्योंकि क्ष कैसे बनता है देखो, का हलंत प्लस श हलंत प्लस अ, इन तीनों वर्णों को मिलाकर क्ष बनता है। क्योंकि यहाँ पे मक्षिका, मक्षिका मक्खी को कहते हैं, यहाँ पे ई है इसलिए मक्षी, मक्षी बन गया मक्षी। क हलंत प्लस श हलंत प्लस ई, और का कैसे बना? क हलंत प्लस आ, मक्षिका। इसी तरह द्विचक्रिका, ये ये कठिन शब्द है, ये जानबूझकर हमने एक दो शब्द आपको दिए हैं ताकि आप कुछ बच्चे जो हैं वो आ, समझ जाएं कि कैसे संयुक्त वर्ण का प्रयोग होता है। द हलंत प्लस व हलंत प्लस ई, अब द के बाद कोई स्वर नहीं है तो द आधा बना है इस तरह से, और उसमें व मिल गया, इस तरह से व मिल गया द में, आधे द में, और इसमें ई लग गई तो हो गया द्वि। च हलंत प्लस अ, च, और यहाँ पर भी ये संयुक्त वर्ण है, क हलंत प्लस र हलंत प्लस ई, क आधा है तो हमने इसको इसको इस, इस तरह से लिखा जाता है। जब र के साथ र पूरा होता है और र के साथ जब का आ, कोई वर्ण आधा लिखा जाता है तो र पूरा इस तरह से आता है। आपने देखा होगा प्रतिज्ञा में भी र इस तरह से आया, तो चक्रिका में भी चक्री और का हलंत प्लस आ चक्रिका, द्विचक्रिका माने साइकिल। तो इसी तरह से आज आपको एक वर्कशीट दी गई है, उसमें वर्ण विच्छेद भी दिया गया है, वर्ण संयोजन भी दिया गया है। आप वर्ण विच्छेद करने के बाद वर्ण संयोजन भी करेंगे और जब समझ में नहीं आएगा तो दोबारा पूछेंगे।